हेले दोस्टाइब सभी लोग का स्वागत है मैं चैनल दगेकी मौंग में दोस्तो ये आस्क मौंग का ये पहला एपिसोड है और इस पर्टिकुलर एपिसोड में जितने भी सवाल जितने भी लोगों ने पूछे हैं और साथ ही साथ में उनको यहाँ पर कैश प्राइज भी देंगे तो चलिए बाई करते हैं वीडियो को स्टार्ट बहुत यहाँ आने वाली है तो यह ऐसे कुछ कोशन्स है जो लोगों ने पूछे तो और कोशी तो यहाँ पर काफी ज्यादा फणी कोशन्स भी हैं तो उनको भी हम यहाँ पर रिप्लाइ करेंगे तो चलिए नाव लेट गेस्टार्ट इंगे तो फिर तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर कॉंटेट कर भाई साब ने तो हमसे कॉंटेट करी लिया था उनका नाम है कुलदीब कुमार और वो यूपी से ही है तो मैं जैसी उनको फोन पहुच जाता है मैं उनका यहाँ पे फोटो लेकर करके उनको बोलूँगा कि भाई आप हमको भेज दे ताकि मैं कमुनिटी पोस्ट पे भी उ इसे लोग है जिनका नंबर मुझे पता है तो लेट्स कॉल देम एंड लेट्स गिव देम असप्राइस तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे कॉल करते हैं सुहेल मंसूरी जी को ठीक है तो भाई इनका जो नंबर है यह यह दिया हुआ है 37 555 और इसके आगे पूरा नंबर इसा नहीं हो सकता ना तो चलिए इनको हम मिला रहे हैं लेट्स इसके बाद हमारे पास यहाँ पे यश्वन्त जी का भी नंबर है तो चलिए यश्वन्त जी को के नंबर पे यहाँ पे ट्राइ करते हैं तो भाई 9629 55 करके नंबर है तो ठीक हमने मिला दिया है इनको भी एक देख थे हम लेते हैं वके पगवान तो थोड़ा सब एड कर लेता है क्या पता फोन ऊड़ जाए लीज़े भाई यहाँ पे दूसरे बंदे को भी हमने यहाँ पे कॉल किया उनका भी नंबर नहीं लगा इसके बाद चलते है तीसरे बंदे के पास तो भाई यहाँ पे जो तीसरे बंदे थे उनका नाम है दीप सेन तो चलिए 893 और इसके बाद है फोर नंबर लास्ट में तिक है इतना ही बहुत है पूरा नमबर नहीं बता सकता है आप बात करने में प्यान रखें आप नमशकार कैसे हैं आप बढ़या आप बस यार एक्शॉल में ना ये वीडियो ही शूट में कर रहा था उसकी जो आज कमेंट जो आस आस मौक सीरीज में आज नहीं स्टार्ट में ने करी थी ना तो मैंने वहीं से आपको मैंने कॉल किया था एक्शॉल में जितने भी हमारे विनर्स हैं मैं सबको लाइन बे लाइन कॉल कर रहा था और अनफॉर्चॉनेटली किसी ने फोन नहीं उठाया था वहाले समय चली कोई यहरा था मुझे आपना दिख्रा नवर दिखिया था दो एक सेंड भूष पर मैं यहां पर तो एक सेकेंड बस ओपन कर दू को मैं फोन फोन पे से प्रस विन यूपि आपके लिkaya तो वो यह थे यह घ्र of तो यह वाली जो मैं अभी यह वीडियो पोस्ट करूंगा उसके नीचे जाके कमेंट जरू करना है कि आपको मिल जागा एक हाँ शाम तक मैं बस अभी इसको मैं तुरंटी में एडिट करूंगा और जल से जल मैं यहाँ पोस्ट करने की कोशिश करूंगा एक्शल मैं मुझे तो इस वज़े से देखो अभी आपको शैसे मिल भी गया होगा अभी आपके पास कोई नोटिफिकिशन आई हाँ यहाँ बहुत आपको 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 नहीं देता अहां भाई मैं आपनी तरफ से पुरी तरी किसे रखना चाहता हूं अब बाकी हो का नहीं बदा बाकी तो भाई यह थे दीप सेन इनसे अभी हम ने बात करी ठीक है यह भाई वाई थे विया पी नंबर है थोड़ा समल के बात करें तो फिर दोस्तों यहां पर मैंने सारे लोग को फोन मिला है लेकिन किसी का भी फोन नहीं उठा लेकिन जैसे यह लोग मुझे इस नंबर पर कॉ देने के बाद उसके स्क्रीनशोट आपके साथ में मैं कमुनिटी पोस्त पे शेयर कर दूँगा पूरी तरह के से ट्रांसफेरेंसी यहां पर बरती जाएगी बस उनका यूपी यह यहां पर दिखाऊंगा नहीं और जो भी लोग है भाई उस पर्टिकुलर कमुनिटी पोस प्राइब बढ़ाने का मतलब क्या है एक इपार में जितना बढ़ाना बढ़ा लो ना बार बार किसले ना बढ़ाना लेकिन इसका कोई क्लारिफिकिशन उन्हें नहीं नहीं दिया है इसके बास दोस्तों यहां पर जो नेक्स वाला कोशन आता है वो आता है गो वारल की तरफ से I want to know a secret from you my question is that from where will you get inspiration from where did you got inspiration and motivation to post videos daily तो बाई मैं simple जा बोलना चाहूंगा कि एक नहीं फंडा होता है life में सभी लोग यहां पे हमेशा इसके अमल जो इने करिएगा कि अगर आपको grow करना है तो दो ही है चीज जो जिसको आपको follow करना चाहिए पहली चीज first of all you have to do what your competitors are doing ठीक है और दूसरी चीज you have to do things differently from what the competitors are doing तो बाई इसलिए बेटर है कि जो competitor कर रहा है वो तो करी करीए लेकि साथ ही साथ में उनसे कुछ different करीए तो बाई वही चीज करने की कोशिश है हमारी यहां पे इसलिए हम यहां यहां पे इन्होंने पुछा है motor one fusion लेना चाहिए यहां पर नहीं तो बाई मैं यह बोलूँगा कि अगर के वर स्टॉक एंडरोइड के साथ में जाना चाहते हैं तो yes you can go with motor one fusion it is not a bad device at all इसके बाद दोस्तों यहां पे इन्होंने rapid fire पूछा हुआ है चलिए rapid fire को बिना पढ़े यहां यहां पर simply जैसा पूछा है वैसे हम यहां पर बताते हैं BMW या फिर ओडी BMW जी एफ यह कामवाली भाई जी एफ लिया गोटी या फिर मिया खलीफा तो मिया खलीफा तो मिया खलीफा यूटूब की वज़ेट में तो बाई दोनों में से कोई नहीं वन प्लस या पर सैमसंग बज़ेट में तो बाई वन प्लस और अगर प्रीमियम में जाना तो सैमसंग क्यों आइपोन क्यों नहीं ठीक है इसके बाद PUBG या फिर जी एफ तो बाई जी एफ अब काफी लोग बोलेंगी बाई जी एफ है क्या आपकी तो बाई मैं आपको बता दू यहां पे जी एफ की अपने रिलेशन के लिए यहां पे कमाते हैं तो यू एफ तो गिव इंपॉर्टनस तो इट तो येस रिलेशन सार मच मोर इंपॉर्टन देन अनी अधर तिंग्स इन वर्ल टीक इसके बाद दोस्तों यहां पर इफ नाम से आने वाला यह कंफर्म नहीं है पर येस फ्लेक् आता है वो आता है सेलेश कुमार जी की तवसे हो यहां पूछते हैं आई वेटेट फॉर्यल्मी एक्सरी और इस फोन हैस दिसपोंटेट मी शुड़ाइब रियल्मी एक्स्टू नहीं यहां बाद प्रदीपता कुमार बेश जी पूछते हैं मॉंक्स मॉंक ब्रो आर्यू चाहूंगा कि यहां पर शौमी में अभी भी एड्स आ रहे हैं लेकिन दोस्तों यहां पर मैंने एक डेडिकेट वीडियो बनाई थी MIUI 11 में सारे एड्स को डिसेबल करने के लिए जी हैं दोस्तों नहीं सिफ ब्राउजर के एड्स बलकी पॉप अप एड्स या कोई भी अधर एड कहीं पर भी नीचे छोटा सा भी कहीं भी आ रहा है न तो उसको आप डिसेबल कर सकते हैं कैसे करना है पूरी वीडियो मैंने कि दरफ से वो आ रहा है सर I wanted to know should I wait for OnePlus not or should I go with Realme X3 भाई मुझे लगता है कि Realme X3 के साथ में चले आप जाए क्योंकि उसके इंदर प्रोसेसर आपको ज्यादा बेटर मिल रहा है पोको F2 और Realme X3 तो भाई मैं बोलूँगा should I wait for POCO F2 येस भाई I would actually suggest POCO F2 अभी कुछ आई नहीं दा तो मैं क्या बोलूँ लेकिन अभी POCO F2 जब भी आएगा तब देखा जाएगा बट यू के वेट फॉर इट यहां पर expectation बहुत ज्यादा हाई है POCO F2 से तो येस you can expect something very great from limit और प्राइस दी काफी अधा बढ़िया रहेगी ठीक है इसके बाद सांतनु पत्रा जी पूछते सर वाट इस यो ड्रीम मेरा जो ड्रीम था वो पूरा नहीं हुआ ड्रीम मेरा पहले देखा था मैंने वो पूरा नहीं हुआ अनफॉर्चुनेटली पर उसके बाद अब मै जो अगला कुशन आता है वो आता है रिशेप सिंग जी की तरफ से पोको एक्स्टू में बैटरी द्रेन एंड हीटिंग इशू का प्रॉब्लम कब तक सॉल्फ हो जाएगा MIUI 12 पोको एकस्टू में कब तक आएगा तो पहली बात बता दो MIUI 12 आपको नवंबर में ही देखन हुआ नजर आ जाएगा लेकिन फिलहाल के लिए अभी जो मैंने अपने पोको के डिवैजिस में नोटिस किया है कि जो इसका AI इंजिन है वो आपके यूसेज को रीट करके आपकी बैटरी परफॉर्मेंस को इंक्रीस कर देता है जी हाँ ऐसा ही होता है मैंने तो एक्लिस मै मैसूस किया है और उन्होंने यहाँ पर बताया भी है अपनी अपनी वीडियो में तो येस यू कैन थिंक फॉर एट और इसके बाद अगर हम यहाँ पे समीर बहरा की का कमेंट ले ले तो वह पूछते हैं I wanted to buy Poco X2 but it has a battery issue if in it start it has problem I think it won't last for 3 years then came Moto Fusion Moto Fusion still disappointed तो भाई शुड़ I wait for OnePlus Z yes you should definitely wait for OnePlus Z OnePlus Z आपको निराश नहीं करने वाला बस यहाँ पर प्राइजिंग अगर जो यह बोल रहे है 22,000 तक का अगर हो रहा है इसके बाद तो यहाँ पर अक्षर अगर पूछते हैं कि OnePlus Nord Z कब तक आएगा तो भाई वो इसी महीने जुलाई के मिड जुलाई में आप आपको देखने को मिल जाएगा और उसकी प्राइस 22,000 के आसपास में होगी and some specification तो भाई वो Snapdragon 765 के साथ में आएगा फ्रेंट में आपको dual punch hole display देखने को मिलेगी और मेरे ही साह से उसके अंदर आपको LCD display ही देखने को मिलेगा with high refresh rate यहाँ पे AMOLED screen नहीं मिलेगी उसके इसके बाद अगर यहाँ पे जसो बनता अमध जी का question पूछा जा है should I buy Samsung A71 is it worth money तो भाई वो थोड़ा सा महंगा है उसकी specs के साथ से मेरे साथ से मती आप बाई करे तो जादा बेटर है इसके बाद दोस्तों यहाँ पे action and adventure book lover पूछते है sir what technology as per you shall define the mobile market in 2020 as per me I personally think the 5G technology is going to define the market of 2020 and yes in the near future you will expect और पहर बाद में जाके लोग यहीं सोचेंगे कि हाँ बाई 2020 में ही इंडिया के अंदर 5G phone आना स्टार्ट हुए थे yes this is it इसके बाद दोस्तों यहां पे भारत जदौन जी पूछते हैं कि when will our aces 6z be in stock तो भाई aces 6z की पीछे मत पड़ी क्योंकि अब aces 7z लेकर के आ रहा है जी हैं दोस्तों यहां पर rumors आ चुके हैं कि aces 7z भी यहां पर launch हो सकता है या तो july नहीं तो अगस के महिने में ला इतना बखूबी ख्याल रखें इसके बाद दोस्तों यहां पर अरजुन धूमल जी पुछते हैं मैं one smartphone लेना चाहता हूं मतलब मैं one smartphone लेना चाहता हूं one plus seven क्या यह लेना से देगा हाँ one plus seven के साथ में आप जा सकते हैं काफी बढ़ीया जो यह phone है it is a good one और यह मुझे wait कर ना होगा upcoming smartphone के लिए अगर आप थोड़ा सा वेट करते हैं तो आपको यहां पर यहां पर रेडमी का के 30 प्रो भी आपको दिखने को मिल जाएगा पर one plus seven device is also good पर अगर आप उससे थोड़ा सा और भैतर लेना आप चाहते हैं तो यहां पर expectation है कि रेडमी का के 30 प्रो यहां यहां पर 30 पास में लाँच होगा ठीक है इसके बात भाई गेम मेशन बोलते हैं कि Ryzen 9 versus i9 तो भाई मैं यहां पर Ryzen 9 के साथ में जाना चाहूंगा और इसके बात यहां पूछा है कि best gaming plus streaming phone under 25,000 for now it is Realme X3 अभी के लिए बोल रहा हूं मैं ठीक है इसके बात Realme 6 Pro versus Moto1 Fusion Realme 6 Pro definitely and and please make a video on laptops and PC तो भाई ज़रूर मैं उसके उपर भी लेकर के आऊँगा इसके बाई सेलेश कुमार जी पूछते है कि love you from Orissa ठीक है लव यू तू इसके बाद दोसे यहां पे सूपरी उदास पूछते है कि bro can I you tell me when the MIUI 12 update will come in Redmi Note 9 Pro Max तो भाई यह आपको नवंबर के मन्त में ज उसके नीचे में जाएंगे तो PUBG बिल्कुल भी मतलब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी PUBG में तो इसलिए बेटर है कि आप iPad 7 Gen के साथ में जा सकते हैं और यहां पे Wi-Fi वाला वोजनी ले ले वही ज्यादा बेटर रहेगा ज्यादा सस्ता भी रहेगा और साथी साथ में यहां पे 32 GB वाला वीडियाट ना लेकर के बल्कि आपको लेना चाहिए एक लिए 64 या 128 GB वाला वीडियाट इसके बाद अवेंद्र कुमार जी पुछते हैं How do I get a phone for gaming under 10,000 my device Redmi Note 9 Pro can't record videos to upload YouTube videos तो बहुत ही simple सा solution है यहां पे कि आप OLX पे चले जाएं यहां पे Poco F1 या फिर Redmi Note 8 Pro यहां पे OLX पे 10,000 के आसपास में मिलेंगे उसको आप जाके पर्चेस कर आप सकते हैं बहुत ही बढ़ीन डिवाइस है आज के समय में भी इसके बाद महित थागर जी पुछते हैं Redmi 9 Pro Max या फिर Poco X2 भाई Poco X2 इसके बाद मोहित थागर जी पुछते है Moto1 Fusion और Poco X2 तो भाई अभी यहां पे इनका बोलना है कि भाई गेमिंग के लिए और कैमरा प्रेस्प्रेक्टिव दोनों के लिए तो भाई गेमिंग के लिए पर गेमिंग के लिए अभी वो फोन आजा है हमारे पास डेलेट कमपेशन करेंगे तबी मैं बता पाऊंगा पाएंगे और हर एक चीज़ में ग्रो करने में टाइम लगता ही है बस यहां पे पेशेंस रखने की ज़रुवत है यहां पे कई मैने ऐसे चैनल देखें अगर आप गेमिंग की बात कर ले तो भाई यहां पे मॉटल करीब आठ नौ सालों से यहां पे गेमिंग कर रहे थे लेकिन अब जाकर के उनका चैनल बूस्ट हुआ तो यहां पेशेंस इन एनिधिंग वाटएवर यू गोवित प्रसंजीत कामले जी पूछते हैं कि सर रियल मी एक्स्री में 3.5 mm जैक नहीं है क्या यह आगे जाके दिक्त पैदा हो सकती है क्या नहीं भाई आगे जाके दिक 8.55, snapdragon 765 या फिर 8.55, snapdragon 8.55 for sure, realme vs redmi vs oneplus, oneplus, IPS LCD 120Hz vs amoled 90Hz, तो भाई मैं बोलूँगा amoled 90Hz for sure, oneplus z vs realme x3 super zoom, oneplus z vs realme x3 super zoom, realme x3 super zoom, realme x3 super zoom नहीं realme x3 को साथ में जाओंगा, oneplus z के साथ में नहीं जाओंगा, तीक है, अगर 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 प्राइस अगर दिखा जाए तो ब OnePlus Z अगर 22 या 25 के बीच में आता है तो यहां पे आपको Realme X3 जादा बेटर प्रोसेसर दे दे रहा है तो इसलिए मैं Realme X3 बोल रहा हूँ एक्षिद मोधी जी पूछते है कि आप परसनली कौन सा फोन यूज़ करते हो डेली लाइफ में तो भाई हमेशा मेरे डिवाइजेस चेंज होते ही रहते हैं अभी मैंने कुछ दिन पहले Realme 6 को मैं यूज़ कर रहा था उससे पहले यहां पर मेरे पिन कोड पर डिलिवर नहीं कर रहा था मैंने आस पास के एरिया के जो भी हमारा यहां पर मैंने बाकोडर में आसा नहीं कोड फर्द्र में थैकल इलिवर और मेरे उसके लाइफ मैं से कर यeter है तो यह यह काम कर सकते हैं जो लोग बारा बारण यह शिकायत कर रहे थे कि हमारे पिन कोड पे डिलीवर नहीं हो रहा है उनके लिए बोल रहा हूं मैं तिक इसके बाद अरविंद कुमा जी पुछते हैं आपको ये सारी चीजे उसके दिखने को मिल जाएंगी इसके बाद माना होता एक धर्म है इनका चैनल का नाम है शाय से इन्होंने पूछा है वाहे गुरू जी ब्लेस यू थेंक यू थेंक्स लॉट तुस्सी चड़ी काला छे रहो बहुत महनत कर रहे हो तुस्सी चड़ी का क्लिए बस इता आई होफ कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो और हाँ दोस्तों अगर आपके अभी भी कोई सवाल बचे हुए तो भाई नेक्स वाले वीग में हम उसको ले लेंगे तो आप यहां पर इसी इतना वीडियो के नीचे यहां पर हैस्टेग आस्मांग करके आ तो यही चीज़ हम जो है करेंगे नेक्स वाले टाइम में ताकि कम समय में हम ज्यादा कोश्टेंस यहां पर कवर अप कर पाएं तो दोस्तों इस वाल इस वीडियो डोंट फॉर्गेट तो सब्सक्राइबर्स